कहानी दोजोड़ीमुस्कान। पाँच घंटे मेले में जी भर कर घूमने के बाद पूनम अपनी सात साल की बेटी का हाथ थामे रात के नौ बजे घर जाने के लिए मेले से बाहर निकली। आज तो उसने जमकर खरीदारी की थी, अपने लिए भी और बेटी के लिए भी। हाथ में सामान से भरी ढेर सारी थैलियां झूल रही थीं। बेटी जूही भी बहुत खुश थी। उसके लिए खिलौने, कपड़े, कंगन, चूड़ियां जाने क्या क्या लिया था माँ ने। तरह तरह की चीजें खाईं, खूब झूले झूले। मेले से बाहर निकलते ही दरवाजे के पास जमीन पर कपड़ा बिछाए एक आठ दस बरस का लड़का छोटे छोटे सस्ते खिलौने बेच रहा था। माताजी, कुछ ले लीजिए, घर में माँ बीमार है, सुबह से कुछ खाया भी नहीं है। ये खरगोश ले लीजिए, बस बीस रुपए का है, देखिए लाइट भी जलती है इसमें। लड़का दो छोटे से प्लास्टिक के खरगोश हथेली पर रखकर दिखाने लगा। जूही वहां अचानक ठिठक गई। माँ, देखो खरगोश में लाइट जल रही है, कितना चमक रहा है, ले लो ना। अरे अभी तुम्हें इतने सुंदर महंगे खिलौने ले दिए न, इन बेकार सस्ते खिलौनों का क्या करोगी, दो दिन में टूट जाएंगे। चलो। पूनम उसका हाथ खींचकर आगे बढ़ने लगी। ले लीजिए न माताजी, भले ही खिलौने सस्ते हैं, लेकिन मेरे और मेरी माँ के लिए रोटी कमा देंगे। बीस पचास रुपए आपके लिए तो ज्यादा नहीं होते। लड़के की आंखों में आंसू भर आए। खरगोश पकड़े हुए हाथ जोड़कर मिन्नत करने लगे, माँ बेचारा रो रहा है, बहुत गरीब लगता है, ले लो न, अंदर तुमने इतने सारे रुपए खर्च किए, थोड़े इसको भी दे दो, ये भी तो अपना सामान बेचने की उम्मीद में सुबह से बैठा होगा। नन्ही जूही अपनी समझ से बोली। उसका बाल मन लड़के के आंसू देखकर विचलित हो रहा था। पर तुम इनका करोगी क्या, पहले से ही इतने खिलौने हैं। पूनम ने टालना चाहा, भूरी बाई के बेटे को दे देना, वो भी खुश हो जाएगा, रोज मेरे खिलौनों को टुकुर टुकुर देखता रहता है, इसे पैसे मिल जाएंगे, उसे खिलौने मिल जाएंगे। जूही ने बड़ा आसान सा हल सुझा दिया, ले लो माताजी, मेरी बीमार माँ रात में रोटी खा लेगी। लड़का हाथ जोड़कर पैरों में झुकने लगा। ठीक है ठीक है, दो चार खिलौने दे दो। पूनम ने पीछा छुड़ाते हुए कहा। जूही ने उत्साहित होते हुए खरगोश, बेबल्ला, कुत्ता, गुड़िया उठा लिए। दो सौ बीस रुपये जब लड़के के हाथ में पूनम ने थमाए तो लड़के की आंखों में आंसू और चेहरे पर कृतज्ञता की बड़ी सी मुस्कान थी। दूसरे दिन जूही भूरी बाई की राह देखती रही। दस बजे भूरी अपने बेटे को लेकर आई। घर पर कोई न होने से वह अपने ढाई साल के बेटे को काम पर लेकर आती थी। जूही ने कल खरीदे खिलौनों की थैली उसे पकड़ा दी। बच्चे ने थैली में खिलौने देखे तो उसके चेहरे पर खुशियों के दीपक झिलमिलाने लगे। उसकी खुशी देखकर जूही भी बहुत खुश थी। पूनम ठिठक कर उसकी दंतुरित मुस्कान को देखती रही। कल बेवजह खिलौने खरीदने का मलाल मन से दूर हो गया। उसे लगा मात्र दो सौ बीस रुपये में उसे दो जोड़ी अनमोल मुस्कान मिल गई है और पूनम के चेहरे पर भी परम संतुष्टि की मुस्कान खिल उठी।